संजदत की बायोपिक संजू का ट्रेलर बहुत दिनों से चर्चाओं में बना हुआ है ये फिल्म एक बहुत ही कांट्रोवर्शियल और बहुत ही बहतरीन कहानी होने के बावजूद लोगों के जुमा पे बनी हुई है और ये फिल्म इसलिए भी खास है क्योंकि इसमसंजदत की सारे असली कारणामे और सारे असली एक्सपिरियंस को दर्शाया गया है उनकी जिन्दगी में बीते अभी तक के सारे अनुभव और सारे उताव चड़ाव को दिखाया गया है बहराल ये मूवी संजदत की बायोपिक है तो उसके लिए जरूर ही एक संजदत जैसा करेक्टर चाहिए होगा जो संजदत की असली जीवती को अच्छी तरह से प्रदर्शित कर सके जब इस फिल्म को बनाने के लिए एक्टर की तलाश की गई तो रनबीर कपूर को इस फिल्म के लिए चुना गया क्योंकि रन्बीर कपूर ना सिर्फ उनके जैसे दिखने में लगते हैं और बल्कि उनकी जब इसकी शूटिंग हुई तो रन्बीर कपूर को ना सिर्फ संजदत बनाया गया बल्कि उनके कैरेक्टर में भी डाला गया अब आपको बता दे कि संजेदत की इस बायोपिक को लोग काफी समय से इंतजार कर रहे हैं क्योंकि ना सिर्फ संजेदत की ये बायोपिक एक फिल्म है बलकि उनके जिवती पर बनी असली अनुभव की कहानी है जो संजेदत के जिन्दगी के हर उताव और छड़ाव को दर्शाती है बहराल जन्बीर कपूर इस कारेक्टर को निभाने के बाद वो एक बहुत बड़े स्तर के एक्टर बन जाएंगे अब हम आपको बता दें कि संजेदत की इस बायोपिक का ट्रेलर कल यानि की 30 मई को रिलीज होने वाला है और जो लोग इस फिल्म का इंतजार कर रहे हैं वो भी अपना इंतजार अब खतम कर सकते हैं क्योंकि कल 30 मई को इसका ट्रेलर रिलीज होने वाला है तो दोस्तों खतम कीजिए अपने इंतजार और तयार हो जाईए कल के लिए क्योंकि कल हम आपको अपने इसी चैनल पर देंगे संजूक की मूवी का ट्रेलर जो है संजीदत की बायो पिक जो होने वाली है इस इंडस्ट्री की बहुत ही बड़ी फिल्म और बहुत ही बड़े तर्च की फिल्म जो की इस इंडस्ट्री में तयार कमचा देगी बाकी कैसे और भी खबरे जान ने के लिए सब्सक्राइब कीजिए बॉलिवूड जंक्चन